दोस्तों एक बार हम फिर उपस्तित हुए हैं आप लोगों के समझ नई जानकाई ले करगे दोस्तों दोस्तों आज की नुज में हम जानकाई देंगे कि भारतियों लोग सेवाधल जो दानगरजी की अगवाई में चल रहा था कायग्रम और अंदोलन हुआ अंदोलन के क्या आशर हुआ और दोस्तों दो मत जो काम कर रहे हैं पैसा दिलाने के लिए एक तो दाज दिलाने के लिए कारियत है और दूसरा भारते लोग सेवादल और रब संगठन है जो पैसा दिलाने के लिए कारियत है इन दोनों के बारे में आगे हम बात करेंगे दोस्तों और एक हम आप लोगों के समझ सेर करेंगे दोस्तों क्या कहा दार्मकरजी ने उसे हम बताएंगे दोस्तों आगे इससे पहले हम चाहेंगे दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी बड़ी बात है तो दोस्तों पहली वाज अगर इस चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब क जाते हैं जो पहले से सब्सक्राइब के हुए हैं दोस्तों दोस्तों बड़ी बात कि धन्ना प्रदर्शन हुआ दोस्तों और जिसक लिए हमने धन्ना प्रदर्शन किया दानगर्जी ने किया भारी संख्या में लोग वहां पहुंचे और दन्ना प्रदर्शन को सफल बनाने के लिए और वहां नारा लगाएगे दोस्तों कि जब तक पैसा नहीं मिलेगा हम यहां से नहीं जाएंगे पैसा हमारा है नहीं किसी का बाप का इस प्रकार के बहुत से नारे लगे और मोधी भी रोधी नारे भी लगे और डटे रहने की बात आई जब तक पैसा नहीं मिलेगा दोस्तों हम यहां से नहीं जाएंगे वहां के लोगों ने बहुत जोश के साथ नारे लगाते रहे दोस्तों अंत में गरिपतारियां हुए धारा 144 वहां लगी हुए थी और दोस्तों ले जाकर के उसके बाद क्या हुआ दोस्तों छोड़ दिया गया कोई خاص ख़बर निकल कर नहीं आई इस सामने दोस्तों लेकिन आप लोगों को हम बताना चाहता हूँ जो नौतारिक को दानगर्णी जी ने बताया एक वीडियो में बताया दोस्तों वो बड़ी बात क्या थी आप जानें बड़ी बात ये थी दोस्तों कि दान कर्णी जी ने बताया कि जो लोड़ा कमीटी के पास संपत्ती है प्रियाफ संपत्ती नहीं है और उसको बेजने के बाद पाइसा सभी लोगों को मूल्धन, ब्यास सहित पैसा नहीं मिल पाएगा इतनी प्रापर्टी लोड़ा कमीटी के पास नहीं है अगर भंगु चाहे भंगु के पास आथा संपत्ती है अगर भंगु चाहे तो पैसा सभी निवेजकों का ब्यास सहित पैसा दे सकता है ऐसी बाते दांद गंजी ने कही और एक बात और कही दोस्तों का बताया जिब जब सीवियाई जांच कर रहे थी ठीक से सीवियाई ने जांच नहीं की जांच करने के बार लोड़ा कमीटी को प्रियाव संपत्ती अटेश नहीं की दी नहीं बहुत सारी बातें हुई दोस्तों ये बात निकल कर आए दांद गंजी ने कहा इसी लिए पैसा मिलने में बड़ी दिक्कत हो रही है और दोस्तों एक बात और दानगर जी ने कहा और माना उन्होंने कहा कि कि प्रापर्टी सीमित है जो लोड़ा कमेटी में अटेच है और हमारा जो अंदोलन है सफल नहीं हो पाता है इसका में रीजन है दोस्तों सभी चिटफट कमपनियों के जो कार करता है निवेशक है एजेंट है सब लोग अगर दिल्ली पर आ जाए मतलब कि अंदोलन में सभी लोग भागिदारी कर ले तो हमारा अंदोलन सफल हो जाए और जो सरकार की एजनसियां है जाच एजनसियां है पैसा दिलाने का जो काम करती है और जो सिस्टम लगा हुआ है अगर सरकार पर दबाओ अच्छे से बन जाए तो जरूर हम लोगों को पैसा मिल सकता है या जल्दी मिलेगा ऐसी बाते दानकर जीने कहिए दूसरी तरह हम बात करते हैं दाजीरो चैनल की बात करते हैं कुछ बाते दानकर से और दाजीरो ने उच पैसेल मैटर से हुई दोस्तों उसमें ये बात सामने निकल काई दानकर जी ने कहा कि आप जो है हमें आरोप लगाया था कि हमने पैसेल की जो प्रापारिटियां है संपत्यां है उसको कुछ कबजे में हमने ली थी प्लब कबजा के हुए थे हम पर आरोप लगाया हाँ तो उन्होंने माना कि हाँ हमने पैसेल की संपत्य जो कुछ थी उनक हमने कबजे में लिया था और बहुत सारे लोग लिये थे लेकिन एक बात और बहुत बड़ी खुलासा उन्होंने किया लेकिन ये एक बात और कहीं दोस्तों से हम बताना चाहते हैं उन्होंने कहा कि PSL की प्रापर्टी हमने हाँ ली थी लेकिन हमने सारी प्रापर्टी वाफस कर दी और उसमें उसके बाजूत मैंने पचास लाख पचास लाख रूपिये गौवर्मिंट के खाते में आटेश करवाई लब दी हमने यह भी बात बहुत बड़ी बात कहीं दातकरजी ने कि हमने पचास लाख रूपिये गौवर्मिंट के खाते में दी हाँ इस बात को माना उन्होंने के हाँ हमने पेसल के प्रापरेट्टी को कबजे में ले थे लेकिन अब नहीं और इसके साथ ये भी कहा 50 लाख रुपे हमने गवर्मिंट को दिये जमा करवाए लोड़ा कमिटी से में अटेज करवाए दोस्तों ऐसी बात उन्होंने कही और दाजीरो चैनल ने कहा या कैस और 22 के बुद्ध पर ध्यान दिया जाए तो जल्दी से पैसा मिल जाएगा इस पर दाजीरो चैनल के बीच सहमती नहीं बन पाई दोस्तों और फिर बात करने के लिए आगरा कि कि एक महिने में एक बार आप हमसे बात कर लिया करें तो दोस्तों अब हम यह कहना चाहते हैं दोस्तों दाजीरो चैनल और दानगरजी जो संग्ठन वाले हैं कि हम एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारूप लगते रहते हैं और और दान गरजी ने कहा कि आप जीरो चैनल वाले हैं जीरो चैनल वाले आपके उपर एक बहुत बड़ा आरूप है कि आप गाली देते हैं तो दाजीरो ने उस प्यासल मेटर ने कहा हम गाली उसे देते हैं जो जो हमारे सवालों से भागता है और हमारे सवालों का जवाग सही तरीके से नहीं देता है और निवेशकों के हित की बात न करके उस से भागता है हम उसी को गालिया देते हैं गुस्से में आ करके निवेशकों को ध्यान में रखते हुए उनको गाली देते हैं अन्नता हम गालि दानगर जी ने कहा कि हम अपने तरीके से अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं पैसा दिलाने का मकसद मेरा है और आपका भी पैसा तो Zero News Special Matter ने कहा हम पैसा दिलाने का काम नहीं कर रहे हैं केवल हम पादर्सिता दिखा रहे हैं हम अपने चैनल पर किसी दियुज को पादर्सी रूप से दिखाते हैं हम कहना चाहते हैं कोई कार हो रहा है तो पादर्सी हो सभी कार करता उसमें के जरू जाने के क्या आगे होग क्या होने वाला है और हम क्या कर रहे हैं क्या रनीत है इस पर पादर्सिता होनी चाहिए सभी कार करता सभी लोग इस बारे में जाने की आगे की क्या रनीत है किस तरीके से पैसा लिया जा सकता है जैसे कि उन्होंने धर्ने को लेकर के ग्रिपतारी होगी, ग्रिपतारी होने के बाद आपको छोड़ दिया जाएगा, यह लिखवा करके, साइन कराकर छोड़ दिया जाएगा, कि आप सांति भंग किया है, आगे से सांति भंग नहीं करेंगे, और बहुत जदा आप ग्यापन देंगे ग्यापन देने से कुछ नहीं होता है ग्यापन पर कोई कारवाही नहीं होती मामला जहां का तहां वहीं पर रह जाता है और कारवाही के नाम पर जीरो प्रसत कारवाही होती है क्योंकि हम इतने दाज जीरो ने पैसल मेटर ने यही बा इसका ये भी तो कारण है कि जितने भी YouTube वाले हैं या आप तो यही कहते हैं कि अंदोलन से कुछ नहीं होगा और लोग अंदोलन में उतनी भारी संख्या में सरकार की उपा दबाव नहीं बना पाते या कहेंगे अंदोलन में लोग नहीं पहुँच पाते तो इसका भी तो असर होता है अगर हम भारी संख्या में अंदोलन में पहुँच जाएं लोग पहुँच जाएं तो जो है सरकार के उपर बहुत अच्छा दबाव बनेगा और सरकार मजबूरन जो है पेसल का पैसा दिल दिला देगी ये भी तो कारण है और आप अपने तरीके से काम कर रहे हैं हम अपने तरीके से काम कर रहे हैं दाजीरों ने उच पैसल मेटन ने का हम तो इस तरीका नहीं कर से काम कर रहे हैं हम किवल पाद्रसिता दिखा रहे हैं सच्चाई दिखा रहे हैं और सलत गलत और सही को बता रहे हैं कैसे लोगों को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए इस बात पर फोकस कर रहे हैं हम सभी से बात करते हैं दाजीरो ने पेजल मेटर ने कहा हम सभी से बात करते हैं किसी से भी हम संगठन वालों से भी बात करते हैं बाते लोग सिवादल इससे भी हम बात करते हैं आप से बात किया आपने हमारे सवालों का जवाब दिया और और कुछ लोग सवालों का जवाब ना दे करके सवालों के जवाब से भागते हैं तो हम बुरा भला कहते हैं दोस्तों यही बाते बड़ी ख़बर बनकर सामने आई और आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट के माध्यम से बताएं आपकी पुस्क्रिया का इंतिजार रहेगा धन्यवाद विए खाएं वार करता है तो अची वीडियो बहुत ही सांधार जह अगयों कि अन्यEr है मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में पूरा पूरा देखिए गा और इसमें कहीं भी आप एक भी पॉइंट को मिस मत करेगा कि अगर आप कोई भी पॉइंट मिस कर गए तो यह भी समझ लिजी कि आपको समझें नहीं आगा आप फिर कमेंट में मुझको यही बात सबसे बड़ी वजह क्या है हो सकता है कंपनी आपको कम दे रहे हो या फिर आपकी वजह से गलती हुई है तो दोस्तों मैं आप लोगों को यह सब कुछ बताऊंगा तो पहले मैं आप लोगों को यह बता दूं कि आप उन्हें कौन सी गलती की होगी जिससे कि आपको कंपनी न जीमां आपने सब्मिट किया था उसमें से मिласт मैच हो रहा होगा यानि की कुछ रसीद समयच हो सहरा है जिस से olhar को एक सीरियल वैज dud है उसकी जितने भी रसीद थी आपने उसको अपलोड किया यानि कि सम्मिट किया तो उसमें से आपने कुछ ऐसी रसीदे अपलोड कर दी होंगी जिसमें से आपके उस बांड की वो रसीदे ना रही होंगी पहली बात तो यह है कि उस रसीद यानि जो बांड आपने सम्मिट किया उस BAN RAMSAY में व रसीदे नहारा हुँगी जो उस BANind के हैं वो किसी और बांड की वो रसीदे आपने उसके साथ सब्मिट कर दिया है ठीक दूसरी बात ये भी हो सकता है क्य आपने जो रसीदे दी है उसमें से जो उसमें के यानि कि जो उसका जो serial number है या भी destin number है जो उसका जो number है वो clearly समझ मेना आया होगा या पिर उनको जो नाम है वह भी confirm न रहा होगा इसलिए उनको mismatch नहीं है कि यहाँ पर दूसरा point यहीं है कि वहाँ पर जो आपने दस्तावे दिये उसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है यहां पर भी आपको पैसे कम दिये जाने की पूरी संभावना है और तीसरी बात यहां पर आ रही है कि बहुत से दोस्तों ने यह भी गलती की थी कि जहां पर उन्होंने बताया था कि आपको यहां पर पाहिन कार्ड निवार है अपलोड करना तो वहां पर बहुत से दोस्तों ने पाहिन कार्ड के अस्थान पर उन्होंने क्या अधार कार्ड को अपलोड कर दिया है यह भी दोस किया है कि आपने अधार कार्ट को सम्मिट कर गया दोस्तों यह थी आहम लोगों के जो तीन गलतियां थी कि हमारी जो लगभग गलतियां हुए हैं तो दोस्तों मैं अब थोड़ा पॉइंट और बता दूं कि जिससे कि माली जिए कंपनी ने गलती कि जिससे कि कंपनी आप लोगों को फैसे कम देने की वज़ा कि बहुत से दोस्तों क्योंकि कमेंट में जो बहुत से दोस्तों ने बताया है तो वही मैं आप लोगों को बता रहा हूं क्योंकि बहुत से दोस्तों कमेंट करके बताया था कि सर यह कंपनी जो है कि खाना पूर्ती कर रहा है अब भोक्तान कर रहे हैं । आपको समझ में आ गया होगा कि आप लोगों को यहां पर कि क्या प्रॉब्लम थी आप लोगों से कौन सी गलती हुई बता दोखो अगर कंपनी को पैसा देना चाहिए अगर देना होता तो आपको पैसा पूरा दे रहा है ठीक और यहाँ पर बात और रहा है कि कंपनी पैसा नहीं देगी कि आप लोगों को कंपनी पूरा का पूरा पैसा देगी लेकिन अगर आपको वो यानिक वह लूझे सकते हैं क्या चयंसक्त पहर लिलगा चैसा या जय सक्याँर अगर ऐसा problem है तो आप लोग मुझे comment box में बता सकते हैं मैं आपको भी उसके बारे में information दे सकता हूँ तो दोस्तों इस वीडियो को अधिस अधिस शेयर करेगा और हमारे चनल मौरे जी लाइपटेज को subscribe करके जरूर रखेगा क्योंकि इसी परकार के देली आप लोगों topic मिलते रहेंगे thank you आप सभी का हमाई इस ने इस्टूप चैनल महोजी लाइपटेज पर बने रहने के लिए